Welcome to GK Buddy official. दोस्तों, हमने लेक्चर वन और लेक्चर टू के अंतर्गत कंप्यूटर के जितने भी टॉपिक स्टडी किए हुए हैं उनमें से cg vyapam के एग्ज़ाम में अब तक जितने क्वेश्चन आए हुए हैं मैंने उसे कलेक्ट करने की कोशिश किया है। दोस्तों, cg vyapam के एग्ज़ाम में उन सब टॉपिक से जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं आज हम उसका प्रैक्टिस करेंगे। दोस्तों, आप लोगों को लेक्चर वन और लेक्चर टू में बेसिक पढ़ाने के पीछे मेरा सिर्फ यही उद्देश्य था दोस्तों कि आपका कॉन्सेप्ट पहले क्लियर हो जाए। कॉन्सेप्ट क्लियर करने के बाद एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन पे यदि आप उससे अप्लाई करोगे तो फिर मुझे लगा यह जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। यदि आपने लेक्चर वन और लेक्चर टू यदि नहीं देखे हैं, नहीं पढ़े हुए, तो फिर उसका जो लिंक है दोस्तों मैं उसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप लोग जा कर के उसे देख लीजिएगा लेक्चर वन और लेक्चर टू को। ठीक है दोस्तों, और जिन्होंने लेक्चर वन और लेक्चर टू अटेंड कर चुके हुए हैं वो अपने कॉन्सेप्ट को अप्लाई करने की कोशिश करेंगे, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है उसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ठीक है दोस्तों, इसमें टोटल बीस क्वेश्चन है दोस्तों, और आपके कितने क्वेश्चन के आंसर सही होते हैं आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों, अपना फीडबैक दीजिएगा। और यह जो मेरा मेथड है, पहले कॉन्सेप्ट उसके बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के सॉल्व कराने का, ये तरीका सही है कि क्या है, आपको क्या इसके संबंध में राय है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। तो फिर चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, कंप्यूटर का ब्रेन या दिमाग किसे कहा जाता है? कंप्यूटर का दिमाग दोस्तों सीपीयू, मॉनिटर, मॉडेम, सॉफ्टवेयर किसे कहा जाता है? तो कंप्यूटर का दिमाग दोस्तों सीपीयू को कहा जाता है। इसका फुल फॉर्म भी पूछा जाता है दोस्तों कि सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है, तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। आपसे यह पूछा जाए कि कंप्यूटर का हृदय किसे कहते हैं, तो कंप्यूटर का हृदय भी दोस्तों सीपीयू को ही कहा जाता है। आपसे यह पूछ लिया जाए कि कंप्यूटर का नाड़ी किसे कहते हैं, तो कंप्यूटर का नाड़ी दोस्तों सीयू को कहा जाता है, कंट्रोल यूनिट को कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, तो अक्सर बच्चे कंफ्यूज यहीं पे होते हैं कि कंप्यूटर का ब्रेन सीपीयू को कहा जाता है, पर कभी-कभी एग्जाम में यह देखने के लिए मिलता है कि कंप्यूटर का नाड़ी किसे कहा जाता है, तो पर भी बच्चे सीपीयू को ही अपना आंसर सेलेक्ट करके आते हैं और आप करते हो ऐसे और एग्जामिनर करता है ऐसे। कंप्यूटर का हृदय होता है वह कुछ नहीं है परंतु एक क्या है, रोम, मदरबोर्ड, हार्ड डिस्क है कि कैलकुलेटर है। सीपीयू एक तरह का कैलकुलेटर ही है दोस्तों। इसमें क्या होती है, गणनाएं की जाती है। जो अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट होती है वहाँ पर क्या किया जाता है, गणनाएं ही किया जाता है दोस्तों। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि निम्न में से कौन सा एक कंप्यूटर का उपयोग है। तो कंप्यूटर का उपयोग दोस्तों कौन सा है, वर्ड को प्रोसेस करना, गेम खेलना, इंटरनेट ब्राउज करना, ये सारे के सारे क्या है दोस्तों, कंप्यूटर का उपयोग है। व, तो वर्ड प्रोसेसिंग करना, गेम भी खेलते हैं आप, इंटरनेट से ब्राउज भी करते हैं, तो ये बी हो जाएगा दोस्तों, वन टू थ्री इसका आंसर हो जाएगा। ठीक दोस्तों, बी हो जाएगा।
अपरिष्कृत वस्तुओं का संग्रह, अपरिष्कृत वस्तुओं का संग्रह को क्या कहा जाता है दोस्तों? अपरिष्कृत वस्तुओं के संग्रह को डाटा कहा जाता है दोस्तों। डाटा क्या होती है? कच्ची जानकारियाँ होती है, इसे रॉ फैक्ट्स भी कहा जाता है दोस्तों। ठीक है, तो डाटा को क्या किया जाता है? कंप्यूटर में इनपुट कराया जाता है, फिर उसका प्रोसेसिंग होता है, प्रोसेसिंग के बाद में आपको आउटपुट के रूप में क्या मिलता है दोस्तों? आउटपुट के रूप में आपको इन्फॉर्मेशन मिलता है। तो इन्फॉर्मेशन क्या होता है? परिष्कृत वस्तुओं का संग्रह। तो परिष्कृत वस्तुओं का संग्रह या फिर पक्की जानकारियों को क्या कहा जाता है दोस्तों? इन्फॉर्मेशन कहा जाता है। यह cg vyapam लेखपाल 2018 के एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है दोस्तों। कंप्यूटर का संशोधित आंकड़ा, संशोधित आंकड़ा मतलब जो परिष्कृत जानकारी है, पक्की जानकारी है, उसे क्या कहा जाता है दोस्तों? तो उसे आउटपुट कहा जाता है। आउटपुट के रूप में आपको क्या मिलता है दोस्तों? इन्फॉर्मेशन मिलता है। कहीं कहीं पर आउटपुट की जगह पे यदि यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दिया रहता तो फिर आप किसे आंसर लगाते हैं दोस्तों? इन्फॉर्मेशन को ही यहाँ पर राइट आंसर लगाते हैं। तो कंप्यूटर का जो संशोधित आंकड़ा होता है उसे क्या कहा जाता है दोस्तों? उसे आउटपुट कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बी हो जाएगा। कंप्यूटर प्रोसेस का मुख्य लक्ष्य डाटा को बदलना है। डाटा को किसमें बदला जाता है? कंप्यूटर प्रोसेस का मुख्य लक्ष्य कंप्यूटर डाटा को इंफॉर्मेशन में बदलना है, मतलब सूचनाओं में बदलना है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। सार्थक आंकड़ा को क्या कहा जाता है दोस्तों? सार्थक आंकड़ा को कहा जाता है, मैं क्या बताया हूँ, इन्फॉर्मेशन कहा जाता है, सूचनाएं कही जाती है या फिर पक्की जानकारियाँ कही जाती है। ठीक है दोस्तों, आउटपुट के रूप में आपको क्या मिलता है दोस्तों? सार्थक आंकड़े मिलते हैं और उसे क्या कहा जाता है? इन्फॉर्मेशन कहा जाता है। तो इसका आंसर बी हो जाएगा दोस्तों। इनमें से कौन कंप्यूटर के निर्देशों को क्रियान्वित करता है? पहला arithmetic unit, logic unit, A और बी और कंट्रोल यूनिट। तो ए और बी दोनों हो जाएंगे दोस्तों। अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट क्या करते हैं? कंप्यूटर के निर्देश को क्रियान्वित करते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा सी। कंप्यूटर निम्न में से कौन सा कंप्यूटर का कार्य नहीं है? इनपुट, आउटपुट और प्रोसेसिंग, ये तीनों तो कंप्यूटर के कार्य है ही दोस्तों। अब चौथा डी देख लेते हैं, अंडरस्टैंडिंग। कंप्यूटर का कार्य अंडरस्टैंडिंग करने का नहीं है, आपने जो ये उसको इनपुट दे दिया उसका वो आपको रिजल्ट ला के देगा दोस्तों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। कंप्यूटर का उपयोग करने का यह लाभ है कि कंप्यूटर बहुत तेज़ होते हैं और बड़ी मात्रा में डाटा को स्टोर करके रखते हैं, ये तो सही है। जब इनपुट गलत हो तब भी बड़ी मात्रा में डाटा स्टोर कर सकते हैं, नहीं भैया ऐसा तो है नहीं। कंप्यूटर अन्य तैयार किए जाते हैं, ये भी गलत। तो इसका डी देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। डी दिया हुआ है दोस्तों उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए हो जाएगा। कंप्यूटर बहुत तेज होते हैं और बड़ी मात्रा में डाटा को क्या कर सकते हैं, बड़ी मात्रा में डाटा को स्टोर करके रखते हैं।
इनमें से कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहां कंप्यूटर महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। शिक्षा, विज्ञान और स्वास्थ्य, ये तीनों क्षेत्र में तो कंप्यूटर यूज़ किए जाते हैं दोस्तों। तो फिर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन सीपीयू का महत्वपूर्ण भाग है? सीपीयू के तीन महत्वपूर्ण भाग होते हैं भाई। एक होता है अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, दूसरा कंट्रोल यूनिट, तीसरा मेमोरी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उपरोक्त सभी, डी। कंप्यूटर का कार्य करने का क्रम क्या है? कंप्यूटर का कार्य करने का क्रम क्या है दोस्तों? इनपुट होता है, फिर उसका प्रोसेसिंग होता है, फिर आउटपुट होता है। तो फिर आपका राइट आंसर हो जाएगा C, input processing output. CPU में सीयू का अर्थ क्या होता है? सीपीयू में सीपीयू में सीयू का अर्थ होता है communication unit, calculating unit, control unit, cache unit. तो सीयू का अर्थ होता है दोस्तों कंट्रोल यूनिट। तो राइट आंसर हो जाएगा सी। निम्न में से कौन सा कंप्यूटर का आधारभूत कार्य नहीं है? आधारभूत कार्य बेसिक वर्क, इनपुट एक्सेप्ट करना, टेक्स्ट कॉपी करना, डेटा प्रोसेसिंग करना और डेटा को स्टोर करना। इनपुट, प्रोसेसिंग, स्टोर, ये सारे तो कंप्यूटर के बेसिक कार्य है, आधारभूत कार्य है, लेकिन टेक्स्ट को कॉपी करना ये कंप्यूटर का बेसिक कार्य नहीं है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा बी। कंप्यूटर के किस भाग को नर्व सेंटर कहा जाता है, यानी नाड़ी तंत्र कहा जाता है? तो कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर दिया हुआ है, हार्डवेयर, कंट्रोल यूनिट, प्रोग्राम। तो कंट्रोल यूनिट को क्या कहा जाता है दोस्तों? कंप्यूटर की नाड़ी कही जाती है। तो राइट आंसर हो जाएगा सी। निम्न में से कौन सा इनपुट डिवाइस है? मॉनिटर, प्रिंटर, माउस और स्पीकर। तो मॉनिटर से क्या मिलता है दोस्तों? आपको आउटपुट मिलता है। प्रिंटर भी जहाँ से आपको हार्ड कॉपी मिलता है। स्पीकर से भी क्या है, एक प्रकार का आउटपुट ही है। तो बचा क्या दोस्तों? माउस। माउस के थ्रू हम क्या करते हैं, डेटा को इनपुट कराते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सी हो जाएगा माउस। निम्न में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है? स्कैनर, माउस, प्रिंटर और कीबोर्ड। अब माउस तो पता चल ही गया है दोस्तों कि ये क्या है, एक तरह का इनपुट डिवाइस है। कीबोर्ड क्या है दोस्तों? इनपुट डिवाइस है। स्कैनर भी इनपुट डिवाइस है। और प्रिंटर क्या है दोस्तों, जहाँ से आपको हार्ड कॉपी मिलता है, तो ये है आपका आउटपुट डिवाइस। तो राइट आंसर हो जाएगा सी। निम्न में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? बारकोड रीडर, प्रिंटर, प्लॉटर और फ्लैक्स मशीन। तो दोस्तों प्रिंटर, प्लॉटर, फ्लैक्स मशीन ये क्या है, आपके आउटपुट डिवाइस है, लेकिन जो बारकोड रीडर है वो क्या है, इनपुट डिवाइस है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए।
बीसवां नंबर का क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, डाटा एवं program fill in the blanks किसमें संग्रहित होते हैं जब प्रोसेसर उनका उपयोग करता है। डाटा एवं प्रोग्राम दोस्तों मेन मेमोरी में संग्रहित होते हैं जिस समय क्या होता है प्रोसेसर इनका यूज़ करता है। तो फिर आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी। इस तरह से दोस्तों हमने जितने भी टॉपिक अभी तक पढ़े हुए हैं उसमें से क्वेश्चन जितने भी cg vyapam के एग्जाम में अभी तक से आए हुए हैं उसको हमने कवर करने की कोशिश किया हुआ है। इसमें से इनपुट और आउटपुट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन मैंने अभी छोड़ के रखे हैं दोस्तों, क्योंकि सेम सेम क्वेश्चन करने में ज़्यादा मज़ा नहीं आता है। और दूसरी बात कि जब हम इनपुट आउटपुट का एक अलग चैप्टर पढ़ेंगे तो फिर अभी तक से जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं मैं सारे क्वेश्चन को वहाँ पे आप आपको करवाऊँगा। अभी क्या है, बेसिक है, शुरुआत चैप्टर है, तो फिर हम लोग थोड़ा-थोड़ा सा इन सब चीज़ के बारे में ऊपर ऊपर से देखे हैं। तो फिर अभी तक से जितने में मतलब एग्ज़ाम में आया हुआ है, व्यापम के एग्ज़ाम में क्वेश्चन, उसको हमने कवर कर लिए हुए हैं। यह वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा दोस्तों, अपने दोस्त लोगों के पास में इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। अंत तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।